जीवन के जो प्रत्येक क्षेत्र है उसको बेहतर बनाना चाहते हैं तो हमारे सामने अनेक बाधाएं आ जाती हैं। अप्रत्याशित बाधाएं सामने आ खड़ी होती हैं और फिर क्या होता है, उन बाधाओं से हमारी लड़ाई शुरू हो जाती है, द्वंद्व होता है, संघर्ष होता है। बाधाएं कौन-कौन सी आती हैं? एक तो है बाहरी, दूसरी है आंतरिक। मैं इस पर चर्चा करूं बाधाओं पर, लेकिन पहली बात तो यह है कि जीवन को बेहतर बनाने का क्या अर्थ है। जीवन को बेहतर बनाने का क्या अर्थ है? क्या हम लोग जो रोज-रोज काम कर रहे हैं, क्या वो बेहतर बनाने का तरीका नहीं है? क्या उससे बेहतर नहीं बनेगा? उससे बेहतर बनेगा। लेकिन जो हम कर रहे हैं ना, बहुत से काम ऐसे हम करते हैं रोज के, हमसे भी बढ़िया करने वाले हैं। चाहे हम भोजन बनाते और करते हों, कपड़ा पहनते हों, या अन्य सेवा कार्य करते हों, आप देख लें, हमसे भी बढ़िया भोजन करने वाले, बढ़िया बनाने वाले, खेतों में बढ़िया काम करने वाले, सेवा के क्षेत्र में देखो तो हमसे कई गुना बढ़िया सेवा करने वाले, और भी संस्था और आश्रम का निर्माण करके ऐसी ऐसी चीज़ें लोग करते हैं जिनके तो हम लोग किनारे भी नहीं हैं। तो हम इतने ही करते रह जाएं और इसको माने कि हम बेहतर बना रहे हैं, या फिर <clears throat> थोड़ा पाठ कर लें, कुछ भजन गा लें, कुछ बात कर लें, ये आवश्यक है, मैं इसको नकार नहीं रहा हूँ, लेकिन एक रूटीन वर्क को कर लें और ये मान के चलें कि इससे काम चल जाएगा, इतने से नहीं होगा। गुरुदेव जी कहा करते थे, सामान्य वैराग्य से काम नहीं चलेगा, प्रबल वैराग्य की जरूरत है। जो हम कर रहे हैं ये जैसे कोई एकदम साइलेंट, मतलब ऐसा लगता है जैसे कोई बस चले जा रहे हैं।
पैसिव मोड जिसको कहते हैं ना, तो मैंने कहा था कई बार एक्टिव मोड पे आइए, मतलब कुछ ऐसे झकझोरें अपने को, क्योंकि आप सभी, हम सभी जानते हैं कि हमारा लक्ष्य बहुत बड़ा है। ये सामान्य नहीं है कि आप कोई एग्ज़ाम दिला दें और कोई क्लर्क बन जाए या तहसीलदार बन जाए या फिर कलेक्टर बन जाए या फिर थोड़ी से आप चुनाव लड़ करके कोई विधायक या मंत्री मिनिस्टर बन जाए। आप जानते हैं उससे भी बड़ा है ये, उससे भी बड़ा है लक्ष्य ये। और इतने महत्वपूर्ण, इतने महान लक्ष्य जब हमने निर्धारित करके चला है, तो आप देखें कि जिस प्रकार से हमारी गतिविधि है, क्या यह विश्वास होता है कि जिन गतिविधियों से हम चल रहे हैं क्या हमें वहां तक पहुंचा देगी जीवन के अंत के पहले? मैं ऐसा नहीं कि यह सब कह के कोई पैनिक क्रिएट करना चाहता हूं। मेरा मतलब यह है कि ये खुद को सोचना है। मैं आपको सोचने के लिए, आत्मानुसंधान के लिए विवश करना चाहता हूं। कि मेरे कहने से ही नहीं, मैं ठीक है आप कहा कि आपको सहयोग करना चाहता हूं, लेकिन खुद अकेले में बैठ करके यह सोचें, जो मेरा रोज रोज मैं जो कुछ कर रहा हूं, रोज का मेरा जो काम धाम है, रोज का मेरा पढ़ाई लिखाई का स्तर है, सत्संग का जो स्तर अभी तक मेरा है, क्या इसको मैं 10 साल, 20 साल, 50 साल तक यदि करता चला जाऊं तो क्या विश्वास होता है कि मैं सचमुच वह पा जाऊंगा जो मैं चाहता हूं? ये आप खुद सोच लें। लेकिन मैं समझता हूं जब सचमुच इस चीज को आप डीपली जा करके, अंतरतम में उतर करके और निष्पक्ष होकर के सोचेंगे ना, आपको भी खुद को लगने लग जाएगा, नहीं ये पर्याप्त नहीं है, ये पर्याप्त नहीं है, इससे कुछ और बेहतर करना पड़ेगा, और बेहतर। और समस्या क्या होती है, यह सब सामान्य काम करते ही नहीं है, इसके अलावा और भी बहुत सी बातें हमारे जीवन में, संघर्ष, लड़ाई, झगड़ा, द्वंद्व, तमाम ऐसी ऐसी चीजें आती हैं जो आदमी कुछ आगे बढ़ा रहा था ना, उसको और पीछे ढकेल देते हैं। मतलब आप यदि 10 दिन भी साधना किए हों, 10 दिन साधना किए हों और कहीं एक बार आप उत्तेजित हुए और द्वेष में एकदम से आप अंदर से परेशान हो रहे हैं, अंदर में नफरत और घृणा का भाव जग रहा है, तो जितना आप चले थे 10 दिन में ना, उतना आपको पीछे ढकेल देता है, वो पीछे ढकेल देता है।
इसलिए इस चीज को हमें समझना है। आइंस्टीन ने ही कहा था, एक गलत इनपुट कहीं आ जाता है ना, एक गलत इनपुट आ जाता है, एक नकारात्मकता को निकालने के लिए 20 सकारात्मकता की जरूरत होती है। 20 सकारात्मकता की जरूरत होती है। मतलब, और आप हम सभी खुद देख लें अपने दैनिक जीवन में किन बातों को लेकर के उलझ जाते हैं, कैसे कैसे हमारे मन में द्वंद्व चलते हैं। कोई घटना घटी, चाहे पास में या दूर में, उस घटना को लेकर के हम कितना उद्वेगित हो जाते हैं। क्या लगता है उस समय मैं साधना के स्तर पर हूं? क्या उस समय लगता है मैं शांति के पथ पर चल रहा हूं? कितना मन में बदले का भाव, द्वेष का भाव जग जाता है। तो फिर मैं ये कहना चाहता हूं कि लक्ष्य प्राप्ति के लिए हमें ज्ञान का अर्जन करना पड़ेगा और प्राप्त ज्ञान के आचरित करने के लिए अभ्यास करना होगा। मतलब अपने को भीतर से परिष्कृत करना होगा, अपने मन को, वाणी को और अपने प्रत्येक कर्मों को। और फिर हमसे जब कभी इस प्रकार गलतियां हों तो हम उस गलती को भी सही सिद्ध करने में न लग जाएं, ये स्वीकार करने, हाँ मेरे से गलती हो गई, ये मुझे नहीं करना चाहिए था ऐसा। तो फिर तब जीवन में अंतर आएगा। और भीतर से जितना परिष्कृत हम सब होते जाएंगे, मतलब हम भीतर से जितने बेहतर बनते हैं, बाहर से भी उतनी ही अधिक बेहतरी, उतनी ही अधिक अच्छाइयां हमारी ओर अपने आप खींची चली आती हैं। क्योंकि जो हम होते हैं हम वैसे ही लोगों को आकर्षित भी करते हैं, आकर्षित भी कर लेते हैं। कोई आदमी यदि जुआड़ी होगा ना और अपरिचित जगह भी पहुंच जाएगा ना, तो वहां पहुंच जाएगा शाम तक के जहां जुआ खेल रहे हैं लोग। एक शराबी आदमी भी एक अपरिचित जगह पहुंच जाए और यहां तक के जहां शराबबंदी है, ये ध्यान दीजिए, शाम होते होते वह डाउन होके लौटेगा घर। ये उदाहरण है, मिल जाएंगे उनको। लेकिन एक कहीं सत्संगी होगा, वो ढूंढ लेगा, अपरिचित जगह भी ढूंढ लेगा, ऐसे लोगों को ढूंढ लेगा वो।
ऐसे लोग आ जाएंगे उनके पास में। इसलिए भीतर से हमें परिष्कृत होना है। अब मैं प्रसंग की बात कहूँ, ये तो बात ये थी कि बाधाएं, मैं कह रहा था कि हम सचमुच बेहतर बनना चाहते। देखिए, ऐसा नहीं कि हम लोग का भाव अच्छा नहीं है और हम सचमुच नहीं चाहते। मैं दिल से कह रहा हूँ, हम सभी के मन में ये भाव तो है कि सचमुच हम जीवन को इतना सुंदर बना लें कि जीवन में सचमुच सुख और शांति का अनुभव हो। लेकिन होता क्या है, जो बाधाएं खड़ी होती हैं, मैं उस पर चर्चा करना चाहता हूँ। हम क्यों नहीं कर पाते हैं इन सब चीज़ों को, क्यों ऐसा जो चाहते हैं वो क्यों नहीं कर पा रहे हैं? तो क्या है बाधाएं? मैंने कहा बाहरी बाधाएं हैं, मतलब हमारे दैनिक जीवन की, दैनिक जीवन के जो क्रियाकलाप है ना, जो रूटीन वर्क है ना, पहले उन्हीं से लड़ाई होती है, वही हमारे लिए बाधा बन जाती है। देखिए, हम सबके पास में कोई भी के लिए तीन संसाधन है। तीन संसाधन क्या है? वो तीन संसाधन क्या है जिनका प्रयोग हम प्रतिदिन के काम निपटाने में करते रहते हैं? वो तीन संसाधन कौन से हैं? सबसे पहला है समय। क्यों भी कोई भी काम हम करेंगे कब? जब समय हो। दूसरा क्या है? दूसरा है ऊर्जा, शक्ति, एनर्जी। और तीसरी बात क्या है? हमारा मन, मस्तिष्क। मन का मतलब हम कैसे सोचते हैं, क्या सोचते हैं, ये निर्भर करता है। ये तीन चीजें हैं। तो अपने आप को बेहतर बनाने की हमारी इच्छा की जो पहली लड़ाई होती है, प्रतिस्पर्धा होती है किसके? उस समय के साथ में। क्या कह रहा हूं मैं? क्योंकि उसी प्राप्त समय में ही हम अपने दैनिक जीवन के कार्य को संपन्न करते हैं। चाहे हमारा ये रोजमर्रा का काम हो, सुबह उठना, शौच बाथरूम जाना और झाड़ू पोछा लगाना और सब करना, व्यायाम करना, ये क्या है? फिर कुछ सामाजिक काम करना है, फिर कुछ हम मनोरंजन करना चाहेंगे, कुछ मित्रों से मिलना चाहेंगे, कुछ और बात करना चाहेंगे, ये सब होते रहता है। और इन्हीं सब कामों को करने में हमारा समय चुक जाता है।
बचता नहीं है। ऐसा लगता है अरे समय नहीं मिला, जो हम चाहते थे वह समय नहीं मिल पाया। और फिर क्या होता है कि यह सब करने के लिए क्या चाहिए हमारे पास में? समय के साथ साथ में उस काम को निपटाने के लिए हमारे पास में ऊर्जा चाहिए, शक्ति चाहिए। क्योंकि बिना शक्ति के, बिना ऊर्जा के कोई काम हम कर नहीं सकते हैं। तो इन्हीं सब जो क्रियाकलाप हैं, चाहे व्यक्तिगत हो, सामाजिक हो, पारिवारिक हो या अन्य कोई भी, चाहे हमको मित्रों के साथ बात करनी हो, बाहर जाना हो, कुछ करना हो, कुछ भी, इतनी ऊर्जा उसमें खपत हो जाती है, शाम होते होते लगता है कि कुछ ऊर्जा बची ही नहीं है। ऐसा लगता है शाम होते होते जैसे ऊर्जा बची ही नहीं है। और तीसरी बात क्या है? तीसरी बात, तीसरी बाधा क्या आती है? हमारा मानसिक, अर्थात हमारे सोचने के लिए इतनी सारे बातें होती हैं, इतनी सारी बातें होती हैं। क्या छोटे छोटे निर्णय लेने होते हैं, हिसाब किताब लगाना होता है, समस्याएं सुलझानी होती है, बातों पर विचार करना होता है, समझना होता है, निपटाना होता है, और भी बहुत सी बातें वैसे भी अनवांटेड आती रहती हैं लोगों के द्वारा, मित्रों के द्वारा। उसके बारे में हम सोचते रहते हैं, विचारते रहते हैं। अपने विषय में सोचने का मतलब अपने साधना के विषय में सोचने का हम ध्यान ही नहीं दे पाते हैं। मतलब हम जो पहली चीज़ें हमारे लिए आती हैं, ये करना, वो करना, ये करना, उसमें हमारा समय चला गया, हमारी ऊर्जा चली गई, हमारा मन, हमारा सोचने का ढंग, उस सोचना उसी में लगा रह गया। तो क्या हो गया, पहली चीज़ों के परवाह करने में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि हमारे पास उस एक चीज़ की परवाह करने का समय, ऊर्जा या विचार बचता ही नहीं, जिससे अन्य सभी चीज़ें बेहतर बन सकती हैं। मैं क्या कह रहा हूँ, एक आदमी साइकिल से जा रहा था, लेकिन साइकिल से ऐसा उसको ढकेल के ले जा रहा था, चला नहीं रहा था, ऐसे ढकेल के ले जा रहा था, घसीट करके। एक आदमी ने कहा, अरे साइकिल पर बैठ क्यों नहीं जाते हो? नहीं, मेरे पास समय नहीं है साइकिल पर बैठने का, मुझे जल्दी पहुंचना है। समझ रहे हैं ना?
अब उसको साइकिल पर यदि बैठे तो और जल्दी चल दे। इसी प्रकार से जो भी हम करते हैं ना, यदि उस पर ध्यान दें जिससे हम बेहतर बन जाएं, उस बेहतरी से अन्य सारे कामों का बेहतरीन ढंग से निपटा सकते हैं। और उसके लिए समय नहीं मिल पा रहा है, उसके लिए समय नहीं बच पा रहा है। मतलब हम ट्रेन को ठीक करने में इतने व्यस्त इतने व्यस्त हैं कि हमें एहसास ही नहीं है कि हम गलत पटरी पर हैं। ट्रेन को ही ठीक करते चले जा रहे हैं, ये पता ही नहीं कि गलत ट्रेन क्या है, गलत पटरी पर है। मतलब हम जीवित रहने में इतने अधिक व्यस्त हो जाते हैं कि अनुमान ही नहीं लगा पाते कि किस प्रकार जिएं, किस प्रकार जिएं, जीने का ढंग ही नहीं अपना पाते हैं। इस प्रकार से ये बाधाएं हमारे जीवन में आती हैं। मैं बताऊंगा आगे चल करके कि कैसे इससे हम पार पाएं। दूसरी बाधक में चर्चा कर लूं, क्या है आंतरिक, जिसको मैंने कहा, ये सब तो बाहर की हुई। अब क्या होता, अब उसके अलावा भीतर से आलस्य, प्रमाद आता है कि नहीं आता है, और फिर टाल मटोली। अब देखिए उससे भी समय बच गया, बाहरी काम से भी समय बच गया, ऊर्जा ही बच गई। अब आलस्य, आलस्य का मतलब समझ रहे हैं? आलस्य का मतलब है कि हम में उस काम को करने की योग्यता है, इसके बावजूद न करना। हमको उस का, हम हमारे पास में उस काम करने की योग्यता है, उस काम करने के लिए समय है, फिर भी न करना, ये आलस्य है, ये आलस्य है। क्या हम लोग इसके शिकार हैं कि नहीं है? जरा टटोलें, कुछ अंशों में तो है। मतलब पढ़ने की योग्यता है, पढ़ने का समय है, साधना की योग्यता है, साधना का समय है, मौन रहने की योग्यता है, मौन रहने का समय है, नहीं करते हैं। चुप रहने की योग्यता है, मतलब अनुद्वेगित रहने की योग्यता है। कई ऐसी चीजें हैं। तो वह योग्यता होते हुए, वह समय होते हुए भी उस काम को न करना। हम सभी, अच्छा दूसरी बात क्या, टाल मटोली। देखिए हम सभी को पता है कि कैसे करना है और क्यों करना है, उसके महत्व को भी समझते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं समझते हैं, और कैसे करना है उस तरीके को भी जानते हैं, लेकिन क्या करते हैं, जानते हैं, इसलिए नहीं कर पाते हैं कि किसी समय शुरुआत करने के पहले, किसी काम को शुरुआत करने के पहले हम एक अद्भुत यात्रा में चले जाते हैं। कौन सी यात्रा बताऊं? किसी दिन, समझ रहे हैं ना? एक ऐसा द्वीप है जिसका नाम है किसी दिन द्वीप। किसी दिन क्या करूंगा? पुस्तक पढ़ने की शुरुआत किसी दिन करूंगा, व्यायाम किसी दिन शुरू करूंगा, ध्यान किसी दिन शुरू करूंगा, शांत रहना किसी दिन शुरू करूंगा, मेरे भीतर जो क्रोध है ना, किसी दिन मैं इसको जीत ले जाऊंगा। ये किसी दिन, किसी दिन करत विचार जन्म गौ खीसे, यह तन रहत असाधा। और साहब ने क्या कहा? आगे की पंक्ति बहुत कठोर है। जान बूझ जो कपट करत है तेही अस मंद न कोई, कहीं कबीर तेही मूढ़ को भला कौन विधि होई। जब इस पंक्ति को हम कहते हैं ना, तो हम क्या मानते हैं, या सुनते हैं तब क्या कहते हैं? ये किसी दूसरे के लिए कह रहे हैं। समझ रहे हैं ना? ये किसी दूसरे के लिए कहा जा रहा है, नहीं, हमारे लिए है, हमारे लिए है वो। तो फिर क्या होगा? आप जानते हैं क्या होता है? अस्सी परसेंट लोग उस द्वीप में जाकर के मिले रहते हैं। अस्सी प्रतिशत लोग उस द्वीप में पहुंच गए हैं। और जब अपने सरीखे लोग मिलते हैं और आपस में चर्चा करते हैं, क्यों नहीं कर रहे हो वो काम, क्यों नहीं कर रहे हो जो सचमुच करना चाहिए, तब वहां सब मिलकर के क्या करते हैं पता है? बहाना बनाते हैं। इतना बहाना वहां पर सभी लोग, क्योंकि सारे बहानेबाज इकट्ठे हैं, और वही कहेंगे ये हो गया, क्या हो गया, मुझे बचपने में अच्छी शिक्षा नहीं मिली, मैं ये नहीं पढ़ पाया, मुझे सहयोग नहीं मिल, नहीं दे पाते हैं लोग। इतना रेडीमेड बहाने हैं। अब पता है क्या है इसको, क्या कहते हैं पता है? बहाना साइटिस। एक रोग है जिसे कहते हैं बहाना साइटिस। ये सब मतलब अद्भुत बात है ये। मैं एक चीज कहना चाहता हूं, असफलता के हजार बहाने हो सकते हैं, परंतु अच्छा कारण एक भी नहीं होता। मतलब जो आप सचमुच करना चाहते हैं जीवन में, यदि कोई पूछे क्यों नहीं कर पाए, क्यों नहीं कर पाए, हमारे पास उत्तर है। और वह उत्तर कैसा है? अपने को बचाते हुए। समझ रहे हैं? देख लो, अपने को पूछ लो, या कोई पूछ दे जो हमसे श्रेष्ठ हैं, अच्छा अभी तक के जो सचमुच करना चाहिए जीवन में क्यों नहीं कर पाए? सही है कि नहीं है? है कि नहीं उत्तर हम सबके पास में? इतना बढ़िया उत्तर है कि उनको हम समझा ले जाएंगे और वो कहेंगे हाँ हाँ सही कहते हो।
यदि उनको हम कन्विंस कर भी ले जाएं तो क्या समस्या खत्म हो गई? नहीं हो गई है, नहीं हो गई है। क्या करना पड़ेगा? सफलता का एक स्पष्ट नियम है। क्या? खुद को उस द्वीप से बाहर निकालें, मतलब अब बहाना बनाने छोड़ दें, अब बहाना बनाना छोड़ दें। कोई भी काम करें या न करें, बहाना न बनाएं। ये हुआ नहीं हुआ, मेरे सचमुच मैं वैसा कर नहीं पाया, लेकिन अब शुरू करता हूं, आज से शुरू करता हूं। काम न करने के बाद उसे उचित ठहराने और न्याय संगत तर्क गढ़ने के लिए जो इतना महत्वपूर्ण मस्तिष्क है और मन है ना, उसका दुरुपयोग न करें। इसी मन से कितना बढ़िया काम कर सकते हैं हम, और उसी मन से हम क्या कर रहे हैं? बहाना ढूंढे चले जा रहे हैं, बहाना ढूंढे चले जा रहे हैं। कैसे काम चलेगा इससे? हमें बार बार कहना है इस चीज को, क्या कहना है? कुछ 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 भी करें और करते रहें, आगे बढ़ना है। और क्या कहना है? यदि कुछ भी मुझे करना है अपने जीवन में बेहतर, ये मुझ पर निर्भर करता है। ये स्वीकारना पड़ेगा, मुझ पर निर्भर करता है। ना आप समाज को दोषी बना सकते हैं, ना साथी को दोषी बना सकते हैं, ना व्यवस्था को दोषी दोष दे सकते हैं। नहीं, क्या कहना है? ये मुझे खुद पर। कैसे पता चले? कैसे पता चले कि सचमुच हम जो बहाना बना रहे हैं वो सही है कि गलत है? कैसे परखेंगे उसको? आप आसपास देखिए, लोगों को देखिए, ऐसे लोगों को ढूंढिए और खुद से पूछिए, क्या मेरे ही समान कोई ऐसा है जो समस्या ग्रसित हो फिर भी सफल हुआ हो? और ऐसे लोग मिल जाएंगे। मैं बता रहा हूं, आपसे कम शिक्षा वाले, आपसे कम स्वस्थ लोग, आपसे कम समय में, हम सबके कम समय में भी उन्होंने अपना अच्छा काम किया, वो सफलता प्राप्त किए। न जाने कितनी चुनौतियां उनके जीवन में आई, उसके बावजूद उन चुनौतियों को पार करके वहां पहुंच गए। हम क्यों नहीं कर पा रहे हैं? यदि कोई किसी ने किया है, हजारों लाखों ने कर चुका है, इसका मतलब मैं भी कर सकता हूं, बस प्रयास की जरूरत है, हम करना चाहें। कहा जाता है कि लोग अपनी असफलता के बहाने बनाने में जितनी ऊर्जा खर्च करते हैं, उतनी अगर वे सही लक्ष्य प्राप्त करने में लगाएं तो वे सफल हो जाएं। कितनी ऊर्जा लगती है पता है? और उतनी ऊर्जा के यहाँ पर लगा लेना है, बशर्ते उस द्वीप से निकलना होगा। कैसे निकले, बहुत छोटी बात बताऊंगा, इसका विस्तार आज नहीं करूंगा। एक ही बात है, आत्मानुशासन। ये विस्तार की जरूरत है आत्मानुशासन पर, लेकिन आज मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, आत्मानुशासन अपने पर अपना शासन। आत्मानुशासन का मतलब अनुशासन ही वह गुण है जो आपको बहानों के प्रलोभन से बचा सकता है। आत्मानुशासन का मतलब सही समय पर जरूरी काम करने की योग्यता, चाहे मन हो चाहे मन न हो। मैं फिर से कह रहा हूं, सही समय पर जरूरी काम करने की योग्यता, चाहे उस समय करने का मन न भी हो तो भी करना, ये आत्मानुशासन है। व्यायाम करने का मन नहीं हो रहा है फिर भी करना, पढ़ने का मन नहीं हो रहा फिर भी पढ़ना, क्योंकि उस समय की आवश्यकता है, जरूरी है वो काम करना। ये क्या है? आत्मानुशासन। आत्मानुशासन व्यक्तिगत महानता की कुंजी है। इस अनुशासन को अपने जीवन में लाना है। कोई दूसरा शासन करके आपके जीवन में प्रगति नहीं ला सकता है। आपको ये जिम्मेदारी लेनी है और अपने पर शासन करना है। तो फिर सुबह उठने का खुद पर करना होगा, समय पर काम निपटाने का, समय पर पढ़ने का, समय पर ध्यान करने का, समय से सत्संग में पहुंचने का, स्वयं को शासन करना होगा, स्वयं पर। फिर किसी के ऊपर कोई शासन करे, क्यों नहीं जा रहे हो, क्यों नहीं कर रहे हो, अरे जरूरत ही ना पड़े। दूसरा हंटर लगाए आपको, दूसरा कोड़ा मारे तब उठो। क्यों कोड़ा मारवाना चाहते हो अपने ऊपर? क्यों कोई टोके हमको? नहीं, मुझे करना है क्योंकि मेरे लिए है ये। ये आत्मानुशासन जिस दिन आएगी ना वहाँ बहाना चलेगा होगा, और न ये जो बाधाएं हम मार रहे हैं ना, वो सारी बाधाएं अपने आप विलीन होती चली जाएंगी और हम अपने काम करने में आगे बढ़ते चले जाएंगे।